चैनल सरल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पानी की तरह पतले दस्त से तुरंत सिर्फ एक घंटे में छुटकारा पाने का एक बहुत ही आसान सा घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप कुछ भी खाने पीने से पहले अपने हाथ को साबुन से अच्छी तरह से नहीं धोएंगे तो आपको पतला दस्त होने लगेगा। कुछ भी खाने पीने से पहले जब हम साबुन से अपने हाथों को अच्छी तरह से नहीं धोते हैं तो हमारे हाथों से बैक्टीरिया सीधे हमारे पेट में पहुंचते हैं और पेट खराब कर देते हैं। साथ ही मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि आप पीने का पानी भी बिल्कुल साफ सुथरा रखें। पीने का पानी गंदा होने की वजह से भी पतले दस्त की समस्या हो जाती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो घरेलू नुस्खा बताऊंगा वो पतले दस्त की समस्या से आपको सिर्फ एक घंटे में राहत दिला देगा। तो चलिए बिना किसी देरी के ये नुस्खा जान लेते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे में जिस चीज का मैं प्रयोग करने जा रहा हूँ वो है जीरा। जी हाँ दोस्तों, जीरे का प्रयोग आपको इस नुस्खे में करना है। करीब आपको एक बड़ा चम्मच जीरा का प्रयोग इस नुस्खे में करना है। दोस्तों, आपको ये नुस्खा तैयार कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। आपको करीब डेढ़ कप पानी में एक बड़ा चम्मच जीरा डाल लेना है और इस पानी को आपको करीब 10 से 15 मिनट तक उबालना है, जिससे कि जीरे का पूरा सत इस पानी में आ जाए। जी हाँ दोस्तों, आपको इस पानी को 10 मिनट तक उबालना है, जिससे कि जीरे का पूरा सत इस पानी में आ जाए। इसके बाद आपको इस पानी को छान लेना है। दोस्तों, ये नुस्खा मैंने पहले से तैयार कर रखा है, तो मैं आपको दिखला देता हूँ। इस तरह से दोस्तों आपको इस जीरे की चाय को बना लेना है। आपको जैसा मैंने बताया बिल्कुल वैसे ही आपको इस चाय को बनाना है। डेढ़ कप पानी में आपको एक बड़ा चम्मच जीरा डाल करके इसको 10 मिनट तक उबालना है। उबालने के बाद इसे छानना है और ये नुस्खा तैयार हो जाएगा। अब आपको इसमें आधा नींबू का रस भी मिला लेना है। तो यहाँ पे मैं इसमें आधे नींबू का रस भी मिला लेता हूँ। इस तरह से आधे नींबू का रस इसमें आपको मिला लेना होगा। ऐसे आपको आधे नींबू का रस इसमें मिला लेना है। दोस्तों, अभी ये नुस्खा तैयार नहीं हुआ है। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको इसमें एक बड़ा चम्मच चीनी भी मिला करके घोल लेना है। ध्यान रखिएगा कि जीरे के साथ ही आपको चीनी को नहीं उबालना है। आपको अलग से इसमें एक चम्मच चीनी डालना है और इसे घोलना है। जब इसमें आप चीनी घोल लेंगे तो इसे आप तुरंत ही पी लीजिएगा। ऐसा करने से आपको तुरंत ही पतले दस्त की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा, यानी कि पतला दस्त तुरंत ही बंद हो जाएगा। दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपको बिल्कुल पानी की तरह पतला दस्त हो रहा है तब आप इस नुस्खे को दूसरी तरह से बनाइएगा। तो मैं आपको ये भी बता देता हूं कि पानी की तरह अगर आपको पतला दस्त हो रहा है तब आपको इस नुस्खे को कैसे तैयार करना है। दोस्तों, आपको करीब एक गिलास पानी में दो चम्मच।